जय श्री कृष्णा, हमारे चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम इंस्टेंट नींबू का अचार बनाना सीखेंगे। ये अचार हम गुड़ का उपयोग करके बनाएंगे तो हेल्दी भी बनेगा और आप इसे एक बार बनाकर पूरे साल भर तक उसे एयर टाइट कंटेनर में रूम टेम्परेचर पर स्टोर कर सकते हैं। और ये थेपला और पराठे के साथ काफ़ी टेस्टी लगता है। तो वीडियो को स्किप किए बिना एंड तक अवश्य देखिए। नींबू का इंस्टेंट अचार बनाने के लिए मैंने 250 ग्राम यानी कि पाव किलो अच्छे से फ्रेश और पके हो वैसे बड़ी साइज़ के नींबू को पानी से धोकर कपड़े से पोंछ कर लिया है। यह अचार विंटर सीजन में जब पतले छिलके वाले नींबू मिले उससे ही बनाने का आग्रह रखें तो टेस्टी बनेगा। अब नींबू को चॉपिंग बोर्ड के ऊपर रखकर चाकू की मदद से उसे संवार कर उसके चार टुकड़े करेंगे। अगर आपको अचार में नींबू के छोटे टुकड़े पसंद हो तो आप आठ टुकड़े भी कर सकते हैं। जब भी आप मार्केट से नींबू खरीदने जाए तब उसके छिलके के ऊपर नाखून लगा कर देखें कि वो पतले छिलके के होने चाहिए। और जो बड़ी साइज़ के हाइब्रिड संतरा जैसे नींबू मिलते हैं उसका उपयोग अचार बनाने के लिए ना करें। नींबू के टुकड़े करने के बाद उसके अंदर से बीज निकाल दे। बीज के साथ बनाओगे तो अचार कड़वा बनेगा। इसी तरीके से बारी-बारी सभी नींबू के टुकड़े कर लेंगे। अब उसके ऊपर हम डेढ़ चम्मच या स्वादानुसार नमक और एक चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करके अच्छे से मिला लेंगे। मिक्स करते वक्त आप चम्मच का ही उपयोग करें, हाथ से मिलाने जाओगे तो नींबू का रस अलग होने लगेगा। ट्रेडिशनल तरीके से नींबू का अचार बनाते वक्त हम उसके ऊपर हल्दी और नमक को करके पंद्रह दिन तक रहने देते हैं ताकि उसका जो छिलका है वो सॉफ्ट हो जाए। लेकिन अभी हम इंस्टेंट तरीके से बना रहे हैं तो उसे हमें रेस्ट देने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। सभी Ingredients के मेज़रमेंट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं। अब इस तरह की भगोनी या गहरे बर्तन में हम हल्दी नमक वाले नींबू के टुकड़े को निकाल लेंगे। बर्तन भी आप ऐसा पसंद करें कि जो आपके घर में कुकर हो उसमें अच्छे से सेट हो सके। प्रेशर कुकर में एक कप यानी कि ढाई सौ एम एल जितना पानी भरे और उसमें बीच में इस तरह का स्टैंड रखकर नींबू के टुकड़े वाली भगोनी को उसके ऊपर रखेंगे और कुकर का ढक्कन लगाकर उसे स्लो टू मीडियम फ्लेम पर चार सीटी हो तब तक प्रेशर कुक करेंगे। उसके बाद गैस बंद करके कुकर को ठंडा होने देंगे। नींबू प्रेशर कुक हो तब तक हम अचार का मसाला तैयार कर लेते हैं। उसके लिए एक छोटे मिक्सर जार में तीन टेबलस्पून धनिया के Kuriya लेकर उसे पल्स मोड पर दरदरे पीस लें और फिर उसे एक मिक्सिंग बोल में निकालें। बिल्कुल उसी तरीके से हम तीन टेबलस्पून राई के Kuriya यानी कि राई की दाल को भी पल्स मोड पर दरदरा पीस लेंगे और उसे भी मिक्सिंग बोल में निकालेंगे।
कुरिया नए हो वैसे ही ले तो आचार लंबे समय तक अच्छा रहेगा। फिर उसमें तीन टेबलस्पून हम खट्टे अचार का मसाला ऐड करेंगे, जिसे मेथिया का मसाला भी कहते हैं, और उसके साथ हम दो टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। अगर आप कम तीखा खाना पसंद करते हो तो कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। एक चम्मच हींग ऐड करें। उसके साथ हम दो बड़े नींबू का यानी कि तीन टेबलस्पून जितना नींबू का रस ऐड करेंगे। खट्टे अचार का मसाला घर पर कैसे बनाया जाता है उसका लिंक ऊपर आई बटन पर और वीडियो के एंड स्क्रीन पर दिया है। जितने आपने नींबू लिए हो उतना ही आप उसमें बारीक कटा हुआ गुड़ ऐड करें, यानी कि 250 ग्राम मैंने कोल्हापुरी गुड़ ऐड किया है। कोल्हापुरी गुड़ की जगह आप देसी गुड़ भी ले सकते हैं, लेकिन ये गुड़ से आचार लंबे समय तक अच्छा और कलर भी अच्छा रहेगा। सभी Ingredients को हम अच्छे से मिला लेंगे। नींबू का रस ऐड करने के कारण गुड़ भी मेल्ट हो जाएगा। अगर गुड़ के आपको छोटे-छोटे पार्ट दिखे तो हाथ से भी उसे मिक्स कर सकते हैं। अब नींबू के अचार को लंबे समय तक स्टोर करने के लिए प्रिजर्वेटिव के लिए हम एक भगोनी में आधा कप यानी कि सवा सौ एम एल जितना मूंगफली का तेल लेकर उसे लो फ्लेम पर धुआँ निकले तब तक गर्म करेंगे। आप सरसों के तेल का भी उपयोग कर सकते हैं। तेल गर्म हो जाए फिर गैस बंद करके उसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने देंगे। उसके बाद ही हम उसे अचार में ऐड करेंगे। चार विसल हो जाए फिर गैस बंद करें और कुकर का प्रेशर रिलीज़ हो जाए फिर ढक्कन खोलकर चेक करेंगे। नींबू के टुकड़े पानी की स्टीम के कारण अच्छे से बॉईल हो गए हैं। उसे एक छन्नी या इस तरह के बोल में निकालें और उसमें जो एक्स्ट्रा पानी हो वो सब ड्रेन आउट हो जाए और वो रूम टेम्परेचर पर ठंडे हो जाए तब तक हम उसे रहने देंगे। प्रेशर कुक करके ठंडे किए हुए नींबू के टुकड़े को हम इस तरह के गहरे बर्तन में निकालेंगे और जो गुड़ वाला मसाला तैयार किया था वो उसके ऊपर ऐड करेंगे। ये रेसिपी फॉलो करके अगर आप पहली बार भी nimbu ka meetha achar बना रहे होगे तो मैं गारंटी के साथ कहता हूँ वो परफेक्ट तैयार होगा। हमने जो तेल गरम करके ठंडा किया था उसे थोड़ा-थोड़ा करके अचार में ऐड करते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। नींबू भी प्रिजर्वेटिव का काम करता है, इसलिए ये अचार में हम आम की अचार की तरह ज़्यादा तेल ऐड करने की आवश्यकता नहीं है। इस तरह से तेल और मसाले को नींबू के साथ अच्छे से मिलाने के बाद ढक्कन लगाकर उसे दो दिन तक रहने देंगे और दिन में दो से तीन बार उसे अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। ये अचार गुड़ का उपयोग करके बनाया है, इसलिए डायबिटिक पेशेंट भी उसे खा सकते हैं। दो दिन के बाद गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है और मसाला फूलने के कारण अचार अच्छा सा रसीला तैयार हुआ है। देखते ही खाने का मन करे वैसा nimbu ka achar बनकर तैयार है। इसे आप रूम टेम्परेचर पर एक से डेढ़ साल तक स्टोर कर सकते हैं।
अगर आपको ताज़ा अचार खाना हो तो आप उसे प्लास्टिक की बोतल में भी भर सकते हैं, लेकिन अगर आपको स्टोर करना हो तो उसे धूप में सुखाई हुई कांच की बोतल में भरने का ही आग्रह रखें। ये अचार आप रोटी, पराठा, थेपला या खाखरा के साथ सर्व कर सकते हैं। तो आप भी इसे घर पर ज़रूर ट्राई करें। वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video.